क्या आप बता सकते हैं कि पानी का क्या स्वाद होता है हसुत पानी स्वादहीन होता है वो ना ही अमल होता है ना ही क्षारक कुछ और भी ऐसे पदार्थ होते हैं जो ना ही अमल होते हैं और ना ही क्षारक वे रासाइनिक रूप से निश्क्री और उदासीन होते हैं इन्हें सूचक कहा जाता है वे अमल या क्षारक की उपस्तिते में अपना रंग बदलते हैं हम जानते हैं कि आमल हो या क्षारक सांदर्ता किस तर को जाने बिना उन्हें चूना या चखना हानिकारक हो सकता है। इसी कारण उन्हें पहचानने के लिए विशिष्ट प्रकार्क सूचकू का उपयोग किया जाता है। सामा निता लेटमस पेपर आमल और खशारक पदार्थों के सूचक के रूप में इस्तमाल किया जाता है। आमल और खशारक में इनका वैश्विक रंग देखा जाता है। अलग अलग परिक्षा न लिकाओ में विन्यगर, नेम्बू का रस, बेकिंग सोडा, तनू HCL इत्या दिले। और उसमें कुछ बून दे, फैनौल फथलीन डाले। और लेटमस पेपर कि साहता से जांच करे। और मेथिल ओरेंज कि साहता से जांच करे। परिवर्तनों का निरिक्षिन करें और उसे दिये हुए टेबल में लिखें। विलेन का नाम लाल लेटमस, नीला लेटमस, फैनौल फथलीन, मेथिल ओरेंज, विलेन का प्रकार आमल यक्षारक। विद्यार्थियों के लिए चुनौती। आपको लेटमस पेपर किस प्रकार बनता है, इसकी जानकारी प्राप्त करनी है, किस रंग परिवर्तन से अमल सूचक होता है और किस रंग परिवर्तन ख्षारक का सूचक होता है। अपनी जानकारी की तुलना आपके द्वारा किये इस प्रयोक के साथ करें। बच्चो आपने अपने कपड़ों पर खाना जरूर गिराया होगा और उसे आपके कपड़ों पर हल्दी के दाग भी लग गया होगे। क्या होगा यदि आप इसे साबुन से दोने का प्रयत्न करेंगे। जी हाँ ये लाल हो जाएगा। रंग में ये परिवर्तन हल्दी और साबुन में मौजूद अमलिय पदार्थों में जो रासाइनिक अभिक्रिया होती है। इसके कारण होता है। इसके आधार पर हम हल्दी के संबन में क्या कह सकते हैं। जी हाँ सही कहा आपने। हल्दी प्राकृतिक सूचक है। उसी प्रकार जब हम बेकिंग सोडा का विलैन किसी अन्य अमलिय विलैन में डालते हैं। तब बुलबुले नजर आते हैं। हम सरल घरेलू सूचकों के द्वारा हल्दी या फिर अमल में क्षार मिलाकर पहचान सकते हैं कि क्या ये अमलिय है या क्षारक है। क्या आप घर प्राप्त होने वाले सामगरी से लेटमस पेपर के समान सूचक बना सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ चर्चा करें और इसे बनाने की पद्धिती को खोजें। चलिए अब हम आमल और क्षारक के गुणधर्मों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अमल और क्षारक के घटक कौन से हैं इस बात का हम पता किस प्रकार लगा सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण घटक हाइड्रोजन का आयन H-धन गुलंशील आवस्था में वे H-धन के आयनों को देते हैं। उधारण के लिए HCl पानी के विलायन में विगटित होता है। HCl जली द्रव्य हाइड्रोक्साइड के आयनों को देते हैं। उधारण के लिए sodium hydroxide के जली द्रव्य से sodium आयन और हाइड्रोक्साइड आयन प्राप्त होते हैं। क्या होगा यदि आमला और क्षार को मिलाया जाए। sodium carbonate जब सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एसेड के साथ अभिक्रिया करता है, तब carbon dioxide gas का निर्मान होता है। ये carbon dioxide gas चूने के पानी में गुजरता है, तब चूने का पानी दूधिया हो जाता है। इसे ही CO2 के पुष्टिकरण की परीक्षा कहा जाता है। चलिए इन रासाइन अभिक्रियाओं को लिखने की कोशिश करते हैं। आमल अधिक ख्षारक, नमक अधिक पानी, hydrochloric आमल अधिक sodium hydroxide, sodium chloride अधिक water, HCl अधिक NaOH, NaCl अधिक H2O, इस रासाइनिक अभिक्रियाओं को उदासिनी करण कहते हैं। चलिए, एक बार फिर हम आमल और ख्षारक के गुण धर्मों को दोहराते हैं। इनका स्पर्ष चिकना होता है, और CO2 gas का उत्सरिजिन करते हैं। खनिच के hydroxide की प्रकृती ख्षारक होती है। लाल लेटमस को नीला बनाते हैं। सावधानी हमेशा याद रखें कि किसी भी वस्तु को पहचानने के लिए उसे चखना या सूमना या च्छूना हानिकारक होता है। साराज हमने अमलिय और क्षारक पदार्थों को बिना चुए, चके या सपर्ष किये। सूचकों के द्वारा किस प्रकार से पहचानते हैं ये जाना। सूचक अमलिय या क्षारक नहीं होते हैं। वे निश्क्री या उदासीन होते हैं। चुनौती उदासीन करन अभिक्रिया का हमारे रोज मन्रा के जीवन में क्या महत्व है इसके बारे में चर्चा करें। प्रवार्ण प्रॉपार्ण 9 झाल झाल